नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी किताब का नाम है the parable of the pipeline by Burke Hedges. ये किताब अमीर होने का सबसे बड़ा राज बताती है। वो कहते हैं कि अगर आप सोचते हैं कि ज़्यादा सैलरी पाने से आप अमीर बन जाओगे, संपत्ति निर्माण कर लोगे, तो ये बिल्कुल गलत बात है। ज़्यादातर लोग यही समझते रहते हैं कि ज़्यादा सैलरी यानी ज़्यादा तनख्वाह की नौकरी हमें अमीर बना देगी, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। क्योंकि जैसे जैसे आपकी सैलरी यानी तनख्वाह बढ़ती है, आपके खर्चे भी बढ़ने लगते हैं। इतना ही नहीं, बल्कि बड़ी सैलरी की वजह से लोग ज़्यादा कर्जे भी लेने लगते और जब उनकी नौकरी ख़त्म हो जाती है तो उनके पास इनकम का कोई सोर्स नहीं रहता और पैसे भी ज़्यादा नहीं बचते हैं। अगर आप भी ऐसी ही सोच रखते हैं तो ये किताब आपके लिए है। ये किताब हमें संपत्ति की यानी पैसों की पाईपलाइन कैसे बनानी है इसके बारे में सिखाती है, जो हमें सारी ज़िंदगी रेसिडुअल इनकम यानी कि एक परमानेंट स्रोत, एक हमेशा आने वाला पैसों का स्रोत देती रहेगी। मतलब हम सिर्फ एक बार ही काम करते हैं, लेकिन उस काम के लिए ज़िंदगी भर हमें आमदनी यानी इनकम होती रहती है। इसीलिए इसे पाईपलाइन कहा गया है, जो हर वक्त पानी की तरह पैसे देती रहे। बुर्क कहते हैं कि करोड़पति होना कोई भाग्य या मौके की देन नहीं है, बल्कि ये हमारा चॉइस होता है, चुनाव है, हमारी पसंद होती है। ये पाईपलाइन हमें फाइनेंशियल फ्रीडम यानी मन के मुताबिक पैसे खर्च करने की सुविधा और लाइफ टाइम सिक्योरिटी यानी ज़िंदगी भर सुरक्षा देती है। और ये पाईपलाइन बनाना हर किसी के लिए संभव है। इसे अच्छे से समझाने के लिए वो पाब्लो और ब्रूनो नाम के दो दोस्तों की कहानी बताते हैं। ये दोनों दोस्त इटली के एक छोटे से गांव में देहात में रहते थे। दोनों मिलकर अमीर होने के, संपत्ति कमाने के सपने देखते रहते थे, हम सब की तरह, और अपने सपने को सच बनाने के मौके का इंतजार भी करते थे। एक दिन एक गांव वाले को किसी कारण एक बड़े टैंक भर के पानी की जरूरत पड़ गई और उन्हें पानी दूर नदी से लाना पड़ता था। उनका गांव थोड़ा दूर था नदी से। उस आदमी ने सोचा कि दो लोगों को इस काम पर लगा लेते हैं, उनको पैसे दे देते हैं ताकि वे नदी से पानी लाकर इस टंकी को भर देंगे। तो उसने पाब्लो और ब्रूनो को ये काम सौंप दिया। उन्हें नदी से पानी लाकर उस टंकी को भरने में पूरा दिन लगा। तब पाब्लो के दिमाग में एक आइडिया आया कि इस तरह हम दिन भर मेहनत करने के बजाय अगर एक पाईपलाइन ही नदी से हमारे घर तक बना देते हैं तो हम उस पानी को गांव वालों को बेच सकते हैं, जितना चाहे जब चाहे, और अच्छे पैसे भी कमा सकते हैं। लेकिन ब्रूनो को ये बात बिल्कुल रास नहीं आई। उसने कहा कि नहीं, ये मुमकिन ही नहीं, ये संभव ही नहीं है।
उसने कहा, हमारे पास दिन भर का काम है और हमें इससे पैसे भी अच्छे मिल रहे हैं, हफ्ते में हमें छुट्टी भी मिलती है। पाब्लो, ये पाइपलाइन वाला पागलपन अपने दिमाग से निकाल दो। लेकिन पाब्लो ने कहा कि हम आधा दिन पानी लाने का काम करेंगे और आधा दिन जो टाइम बचता है हमारे पास पाइपलाइन बनाने का काम करेंगे। लेकिन ब्रूनो ने उसे साफ मना कर दिया। उसने कहा कि मुझे ये आइडिया बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, तुम्हें करना है तो तुम करो, मैं इसमें शामिल नहीं हूँ। पाब्लो को अपनी आइडिया पर पूरा विश्वास था और उसे पता भी था कि ये आइडिया काम करेगा, इसलिए उसने इस काम को करना शुरू कर दिया अकेले ही। पाब्लो आधा दिन पानी लाकर उस टंकी में भरता था जो भी मांगते थे, जिनको भी चाहिए, और आधा दिन पाइपलाइन को बनाने की मेहनत करता था। ब्रूनो पूरा दिन पानी लाने का काम करता था तो उसे पैसे भी ज़्यादा मिलते थे। वो गांव वालों के साथ मिलकर पाब्लो का मजाक उड़ाता था, उनके साथ शराब पीकर पाब्लो पाइपलाइन कहकर हंसता रहता था। लेकिन पाब्लो दिन रात छुट्टी के दिन भी अकेला मेहनत करता रहा। एक दिन उसने देखा कि नदी से गांव तरफ आने वाले आधे रास्ते तक की पाइपलाइन उसकी पूरी हो चुकी है। फिर उसे पानी के लिए सिर्फ आधा रास्ता ही तय करना पड़ता था। अब जो ज़्यादा वक्त उसे मिलता था उसमें भी वो बचा हुआ पाइपलाइन का काम ही करता रहता था। ब्रूनो की हालत अब पानी ला लाकर खराब हो गई थी। वो दुखी और गुस्से में रहता था और अब इसके कारण उसने शराब भी ज़्यादा पीनी शुरू कर दी थी, तो जो पैसे मिलते थे वो भी सारे शराब में चले जाते थे। एक दिन पाब्लो की पाइपलाइन पूरी हो गई और ढेर सारा पानी अब पाब्लो के टैंक में अपने आप भरने लगा। वो आराम से बैठकर उसे बेचता रहा। जब भी वो सोता था तब भी पाइपलाइन से उसकी टंकी अपने आप भर जाती थी। अब पाब्लो ढेर सारा पानी बेचकर घर बैठे पैसे कमाने लगा। लोग उसकी तारीफ भी करने लगे कि उसकी पाइपलाइन के कारण उन्हें 24 घंटे पानी मिलने लगा, कभी भी किसी भी वक्त। लेकिन अभी भी उसका सपना पूरा नहीं हुआ था। वो चाहता था कि ये सहूलियत उन सबको मिले जिन्हें बाल्टी से पानी भरकर लाना पड़ता है या उनके घर से पानी बहुत दूर है। तो उसने अपने दोस्त ब्रूनो को बुलाया। वो बड़ा ही दुखी और थका हुआ था, लेकिन पाब्लो ने उसे कहा कि मैं एक नया काम शुरू करने की सोच रहा हूँ और मुझे उसमें किसी की मदद लगेगी, तो क्यों ना तुम मेरे पार्टनर बन जाओ। पहले तो ब्रूनो को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन फिर पाब्लो ने उसे समझाया कि दो साल पाइपलाइन का काम अकेले करते करते मैंने उसमें एक्सपर्टी यानी महारत हासिल की है। वो सारी बातें मैं तुम्हें सिखाता हूँ, जो जो इसमें अड़चने आती है या जो जो हमें करनी चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा पानी पा सके और कम समय में, और तुम इसे और लोगों को सिखाना। फिर ब्रूनो मान गया। उन्होंने कंपनी उनकी शुरू की और बहुत सारे ढेर सारे लोगों को वो ये सिखाते रहे और उससे जो पैसे मिलते थे, पानी के पैसे मिलते थे, तो अलग-अलग तरीके से उनको पैसे आने लगे। उसके कई साल बाद पाब्लो और ब्रूनो ने काम करना बंद कर दिया और रिटायरमेंट ले ली। लेकिन उनकी पाईपलाइन और उसके बारे में सिखाने वाली जो संस्था उन्होंने खड़ी की थी वो तो फिर भी पैसे कमा ही रही थी और उनकी आमदनी शुरू ही थी। वो काम नहीं करते थे पर उनकी आमदनी शुरू ही थी। अब बुर्क कहते हैं कि इस कहानी को सुनने के बाद आपको डिसाइड करना है कि आप कौन हो, बाल्टी से पानी भरने वाले ब्रूनो या पाईपलाइन बनाने वाले पाब्लो। मतलब क्या आपको पैसे सिर्फ काम करने पर ही मिलते हैं या आपका किया हुआ काम आपको हमेशा के लिए पैसे कमा कर देता है? मतलब जितना जब तक काम करोगे उतना ही पैसा कमाओगे। इसी जाल में ज़्यादातर लोग उलझे हुए हैं और इसी कारण जैसे ही काम करना बंद हो जाता है लोगों का कमाना भी बंद हो जाता है। ये इसलिए होता है कि लोग सिर्फ पैसे कमाने के बारे में ही सोचते हैं, वो वक्त के बारे में, टाइम के बारे में सोचते ही नहीं हैं, क्योंकि पैसे कमाने के लिए वो अपना कीमती वक्त बेच देते हैं। जबकि पाईपलाइन का मतलब है कंटिन्यूअस इनकम, हमेशा हर वक्त होने वाली आमदनी। चाहे आप अपना टाइम दे पाए या नहीं, फिर भी आपकी आमदनी शुरू ही रहती है। पैसों को कैसे बढ़ाना है इसके बारे में वो एक और कहानी सुनाते हैं। एक बार एक सम्राट सोचता है कि जिसने भी एक गेम था, जो उसे खेल था, जो उसे बहुत पसंद था, तो जिसने भी इसे खोज निकाला है उसे मैं मुंह मांगी कीमत या इनाम देना चाहूँगा। वो गेम सम्राट को बहुत पसंद था और वो काफ़ी देर तक वो खेलता रहता था। तो फिर उस आदमी को दरबार में बुलाया गया कि जिसने इसकी खोजबीन की थी। सम्राट ने उसे कहा कि जो भी चाहते हो इनाम मांग लो। उस खेल को चौसठ खानों में खेला जाता था। उस आदमी ने कहा कि मुझे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे एक खाने के लिए एक चावल का दाना, दूसरे खाने के लिए दुगुनी यानी दो चावल के दाने, तीसरे खाने के लिए उससे दुगने यानी चार चावल के दाने, इतना ही सब कुछ मुझे दीजिए चौसठ खानों के लिए। सम्राट और उसके दरबारी जोर जोर से हंसने लगे कि बस इतना सा मांगा इनाम, अरे सम्राट के पास इनाम मांगने आए हो, ये क्या मांग लिया तुमने। फिर भी उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, चावल की एक बोरी मंगवाई और एक एक खाने में उसके कहने के मुताबिक दाने रखने शुरू किए। पहले आठ खाने में तो एक, फिर दो, दूसरे खाने में दो, तीसरे में चार, चौथे में आठ, फिर उसके बाद सोलह, बत्तीस, चौंसठ और एक सौ अट्ठाईस दाने रखे गए। जब दूसरे आठ खानों में गिनती शुरू हुई तो दाने टोटल बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ हो गए।
जबकि और अड़तालीस, फोर्टी एट खाने बाकी थे। सम्राट थोड़ा सा डर गया। उसने अपने दरबार के गणितज्ञ को बुलाया और पूछा कि इस तरीके से हमें कितने चावल के दाने इस आदमी को देने पड़ेंगे या चावल कितनी बोरियां। जब उस गणितज्ञ ने हिसाब लगाया चौसठ खानों का, तो सम्राट से कहा कि इस तरीके से जब हम चौसठवें खाने में पहुंचेंगे तो इस आदमी को हमें दुनिया में जितने चावल होते हैं ना, उगते हैं ना, उससे दस गुना ज्यादा चावल देने पड़ेंगे। तब सम्राट को पता चला कि इस आदमी ने क्या मांग लिया है और फिर उसने कहा कि देखो, मैं तुम्हें हमारे राज के सौ एकड़ चावल के खेत देने को तैयार हूँ, लेकिन ये जो इनाम मैंने कबूल किया था इसे आप कैंसिल कर दो, खारिज कर दो। तो जाहिर है वो चालाक इंसान भी जानता था कि इतने चावल देना सम्राट की बस की बात है ही नहीं, क्योंकि दुनिया में जितने चावल होते हैं उससे दस गुना ज़्यादा सम्राट देगा कहाँ से। तो उसने सम्राट का दिया हुआ सौ एकड़ चावल का खेत एक्सेप्ट कर लिया। उसने वहाँ सौ एकड़ खेतों को खुशी खुशी ले लिया। मतलब अपनी बुद्धि का, कला का, कौशल का उपयोग करते वक्त कुछ ऐसी कीमत बदले में मांगना है कि जो हमें हमेशा के लिए आमदनी देती रहे। हमें अपने वक्त की कीमत करना सीखना होगा। आज के हर वक्त बदलती दुनिया में हम सबको एक से ज़्यादा आमदनी के स्रोत यानी सोर्सेज यानी पाईपलाइन ढूंढना ज़रूरी है, ताकि हमारी एक पाईपलाइन अगर बंद पड़ जाती है तो बाकी की पाईपलाइन शुरू रहे। माना कि हमारे पेरेंट्स या टीचर्स ने हमें ये बातें नहीं सिखाई और एक ही जॉब करने में वो खुश रहे, लेकिन बदलते ज़माने के साथ चलने के लिए हमें उनके बिलीफ्स को थोड़ा सा साइड में रखकर अपनी नई बिलीफ बनाना ज़रूरी है। इसके लिए कई सारे टेक्निक्स मैंने prosperity is my birth right नाम की वीडियो में बताए हैं, तो अगर आप उस वीडियो को देखेंगे जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे हम अलग-अलग सोर्सेज बनाने के लिए कौन-कौन से टेक्निक अप्लाई कर सकते हैं। एक अफर्मेशन है जो मुझे खुद को बहुत पसंद है, वो मैं हमेशा चैंट करती हूँ, क्योंकि अफर्मेशंस भी बहुत ही कमाल की चीज़ है। अगर आप सिंसियरली उसे करते हैं तो ये काम करता ही है। अफर्मेशन के बारे में भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उसकी भी लिंक मैं नीचे दे रही हूँ, तो आप उसे भी सुन लीजिए ताकि आपको पता चले कि आपका अफर्मेशन कैसे होना चाहिए। और एक पैसों के बारे में जो अफर्मेशन मुझे बहुत अच्छा लगता है, जो मैं बहुत यूज़ करती हूँ, मैं हमेशा चैंट करती हूँ, तो वो ये है कि मेरे पास आमदनी यानी इनकम के कई सारे स्रोत हैं। मेरे पास आमदनी के कई सारे स्रोत हैं, चाहे वो आपके पास हो ना हो। ये अफर्मेशन आपको लेना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप उस रास्ते पर चल पड़ो। ये बीज आप बोओगे तो अपने आप उसका वृक्ष बन जाएगा, जिससे अपने आप हमारे दिमाग की रीवायरिंग होने लगती है अफर्मेशन से, और हम अलग-अलग स्रोतों को ढूंढना शुरू कर देते हैं। इंसान जन्म से अमीर या गरीब हो सकता है, लेकिन दोनों के पास वक्त तो सेम ही होता है, यानी 24 घंटे का ही होता है, चाहे आप अमीर हो या गरीब हो। तो हमें अपने वक्त का कैसे इस्तेमाल करना है, जैसे पाब्लो और ब्रूनो की कहानी में बताया गया है, वो हमें अमीर या गरीब बनाता है हमेशा के लिए। अगर इंसान जन्म से कुछ भी हो, हर कोई अपने वक्त का सही इस्तेमाल करके अपने लिए संपत्ति की पाईपलाइन बनाकर अमीर हो सकता है। आज के दौर में हम इसके कई उदाहरण देख सकते हैं। डिजिटलाइजेशन के कारण हर किसी के लिए घर बैठे अपने बिजनेस को बढ़ाना आसान हो गया है। उसी तरह हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अनुसार एक काम करके जिंदगी भर आमदनी पा सकते हैं। जैसे ब्लॉग्स है, व्लॉग्स है, जिन्हें एक बार बनाकर आप हमेशा इनकम उसके द्वारा पा सकते हैं। इसमें आप अपनी कौशल, कला, ज्ञान, बुद्धि का उपयोग कर सकते हैं और लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंच सकते हैं। तो ये था पाईपलाइन का रहस्य। दोस्तों, मुझे तो ये कहानी बहुत अच्छी लगी और मैंने इसके बारे में सोचना भी शुरू कर दिया और इसीलिए जब जब मैंने ये किताब पढ़ी थी और इसीलिए मैंने आपको बताया कि मेरा जो फेवरेट अफर्मेशन है पैसों के बारे में, वो मेरे पास आमदनी के कई सारे स्रोत हैं, ये है। और मैं इसे हमेशा लिखती हूँ, चैंट करती हूँ और ये सच भी होने लगा है धीरे धीरे। तो आप भी मुझे लगता है कि इसी तरह अपना कोई एक ढूंढ लीजिए एक अच्छा सा अफर्मेशन या टेक्निक जो आपको अपने पाइपलाइंस बनाने के लिए हेल्प करेगा और आपकी ज़िंदगी को वो खुशनुमा बना देगा। आपकी पाइपलाइन आपको ज़िंदगी की एक सुरक्षा प्रदान करेगी, उसी तरह वो आपको फिनेंशियल लिबर्टी भी देगी, यानी जितनी चाहे जहाँ चाहे आप पैसे खर्च कर सको। तो चलिए आज से ही इसके बारे में सोचना और करना शुरू कर देते हैं। और हमेशा की तरह अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि साझा करने से हमारा ज्ञान बढ़ता है। और अगर आप कुछ कहना चाहते हैं या कुछ रिकमेंडेशन है, कुछ सजेशन है, तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिख कर भेजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना और उनका जवाब देना बहुत अच्छा लगता है। धन्यवाद।